प्रदान करने के लिए एक बड़ी पहल की है वुपेश सरकार ने बिजली संबंदि समस्या से निजात पाने के लिए मोर छत मोर बिजली योजना लागू की है इस योजना से 36 गड़ में सोलर पैनल से बिजली उत्पादन को बड़ावा मिल रहा है देखिए इस खास रिपोर्ट के वुपेश सरकार की सराहनी योजना के तहट आपके घर की बिजली खपत की शमता के अनुसार आपके घर में सोलर सयंत्र स्थापित किया जाता है 36 गड़ में लगभग 300 लोग इसका लाब ले रहे हैं जिससे 56 मेगावाट बिजली उत्पन हो रही है घरों में आविशक्ता अनुसार दो से लेकर 5 किलो वाट तके सयंत्र लगते हैं ये सयंत्र सीधे मैन ग्रिट से जुड़े होते हैं सोलर पैनल से घर में उप्योग के पशाद बची बिजली सीधे में ग्रिट में चली जाती है लगभग 100 स्वार फिट की जगहा पर 1 किलो वाट का सोलर सयंत्र लगता है जिसकी लागत करिद 40 से 45 हजार रुपए आती है ऐसे घर चुड़े रुद नहीं है और बेंट्र लगए इस्टेयरा बट्र चाप्ति से जुड़े कर रुद смож लेगा तो इंपर्टम से घर कहुं अपरपट अपिर्ट G MA लगेगा तो कितनी आपने में पैदा करके हमम पोकर हमसा आपने कितनी आपने कितनी वोफ सोलर सयंत्र से उत्पन बिजली ग्रीन एनरजी है जो कि कोईले से बिजली निर्मान का सबसे अच्छा विकल्प है आने वाला समय वैकल्पिक उर्जा का समय है इस विकल्प को अपना कर परेवरण संदर्शन की दिशा में कदम बढ़ाया जा सकता है कि आने वाला समय वैकल्पिक उर्जा का समय है कोईले से उत्पादन बिद्दुत उत्पादन का एक समय है कोईले का भंडादन की सीमा है लेकिन सूर्य हमारे पास में एक ऐसी चीज है जिसकी उर्जा अक्छा है तो यदि हम बैकल्पिक उर्जा के सोथ के रूप में सूर्य क उर्जा को सौर उर्जा को यदि विद्दू के रूप में कनवर्ट करके उसको उपयोग करेंगे तो यह इसके उत्पादन की खर्च में भी कमी आएगी और इसे पजावरन के लिए भी बेहतरीन है और साथ ही जो हमारा प्राक्तिक भंडादन है कोईले का भी उपयोग कम रायपुर नगर निगम भी मोर्चत मोर विजली योजना का लाब ले रहा है लगभग तीन फ्लोर में इसकी उर्जा दोड़ रही है और साथी साथ अधिक्षण अभियंता राजेश कुमार शर्मा ने बताया कि प्रदूशन से भी राहत मिली है प्रदेश के मुखिया भुपेश कका की दूर दरशिता का ही परिनाम है कि आज चतितगर भविशी की तयारी कर रहा है बिजली के निर्मान के विकल्ब के रूप में मौर शत मौर बिजली योजना भुपेश सरकार का एकस्तार्थक कदम है आएनेच न्यूस ब्यूरो